नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। हिमाचल प्रदेश में कुदरत का कहर लगातार जारी है। चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है, लेकिन अब इस विनाश के लिए हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu का एक बेहद चौंकाने वाला बयान सामने आया है। जी हां, मुख्यमंत्री सुक्खू ने इस विनाश के लिए बिहारी आर्किटेक्ट को जिम्मेदार ठहराया है। यानी जो आपदा हिमाचल प्रदेश में आई है उसके लिए बिहारी आर्किटेक्ट दोषी हैं, ये sukhwinder singh sukhu की ओर से एक इंटरव्यू में कहा गया। लेकिन इस बार BJP के जो प्रभारी हैं बिहार के विनोद तावड़े, उन्होंने मुख्यमंत्री सुक्खू और कांग्रेस की मानसिकता पर सवाल उठाए हैं। सवाल उन्होंने इस बात को लेकर भी किए हैं कि एक तरफ कांग्रेस शासित राज्य हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री इस आपदा के लिए बिहारी आर्किटेक्ट्स को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, लेकिन वहीं बिहार में गठबंधन की सरकार है जिसमें आरजेडी, जेडीयू और कांग्रेस पार्टी शामिल है। आखिर जेडीयू और आरजेडी इस पूरे मामले को लेकर कोई बयान क्यों नहीं दे रही है? आखिर उनके मुंह बंद क्यों हैं? क्या वो rahul gandhi से डरे हुए हैं? ये सवाल जो है विनोद तावड़े, जो कि BJP के प्रभारी हैं बिहार के, उनकी तरफ से किया गया है। हालांकि बिहारी आर्किटेक्ट वाले बयान पर मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu ने यह कहा है कि वो तो हमारे भाई हैं, हम उनका रेस्क्यू कर रहे हैं। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनिए।
ये मुझे तो पता ही नहीं है कि एक मैंने तो कभी बोला ही नहीं। हमने तो कल बेचारे बिहार के लोग फंसे हुए थे, मैंने तो हेलीकॉप्टर से इवैक्यूएट करवाए उनको बेचारे, अभी उनके और भी फंसे 200 लोगों को करवाया, वो हमारे भाई है। ये तो हमारी अपनी गलती है, स्ट्रक्चर इंजीनियरिंग की गलती है कि जब हम नक्शा बनाते तो उन्हों-, वो तो बेचारे मजदूर क्लास है, उन्होंने क्या करना, वो तो मैं, वो तो मेहनत करते, ये पता नहीं, अ, मेरे तो कहीं भी ऐसे शब्द नहीं।
तो आपको ये बता दें कि हिमाचल प्रदेश में हालात जो है वो दिन ब दिन बदतर होते दिखाई दे रहे हैं। जिस तरीके से वहां पर प्राकृतिक आपदा आई है, लगातार लोगों की मौत हो रही है, वहां पर घर जो है वो मलबे में तब्दील हो रहे हैं। और इस आपदा पर अब मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu का एक अंग्रेजी अखबार को दिया गया एक इंटरव्यू, एक बयान लगातार वायरल हो रहा है। इसमें सुक्खू ने यह दावा किया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुक्खू का इस आपदा पर एक बयान सामने आया है। एक अंग्रेजी अखबार को दिए गए इंटरव्यू में सुक्खू ने यह कहा है कि हिमाचल प्रदेश में जो आपदा आई है उसके लिए बिहारी आर्किटेक्ट जिम्मेदार है। हालांकि इस पूरे बयान को लेकर BJP ने अब सुक्खू और कांग्रेस पार्टी को सवालों के घेरे में खड़ा किया है। वहीं सोशल मीडिया पर ये पूरा बयान जो है sukhwinder singh sukhu का, ये कहीं ना कहीं काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। लोग लगातार अब कांग्रेस पार्टी पर हमलावर नजर आ रहे हैं। सुक्खू ने जो बयान दिया है उसमें उन्होंने ये कहा कि निर्माण कार्यों के लिए दूसरे राज्यों से लोग आते हैं, वो वैज्ञानिक तरीकों का इस्तेमाल किए बिना मंजिल पर मंजिल बनाई जा रही हैं। प्रवासी आर्किटेक्ट आते हैं, जिन्हें मैं बिहारी आर्किटेक्ट कहता हूं, वो आए और फ्लोर पर फ्लोर बनाते गए। इन्हीं कारणों से हिमाचल में आपदा का कहर देखने को मिल रहा है। ये बयान है sukhwinder singh sukhu का, जो कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। लेकिन वहीं BJP ने भी पलटवार करने में देर नहीं लगाई। BJP के जो प्रभारी हैं बिहार के विनोद तावड़े, उनकी तरफ से कांग्रेस पार्टी पर हमला बोलते हुए ये कहा गया कि देश तोड़ने की कोशिश में हमेशा जुटी रहने वाली कांग्रेस अब हिमाचल प्रदेश को क्षेत्रवाद की आग में धकेलना चाहती है। बिहारियों को दोषी बताकर मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu ने अपनी मंशा जाहिर कर दी है। लेकिन बिहार के घमंडिया गठबंधन के नेताओं की चुप्पी देखकर ये लगता है कि वो कांग्रेस के युवराज से डरे हुए हैं। ये विनोद तावड़े का बयान है। जाहिर तौर पर सवाल लगातार उठ रहे हैं कि कांग्रेस शासित राज्य हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए इंटरव्यू में ये बिहारी आर्किटेक्ट शब्द का इस्तेमाल करते हुए बिहार के लोगों का अपमान किया है। और वहां बिहार में जो तमाम नेता हैं, फिर चाहे वो मुख्यमंत्री nitish kumar हो, फिर चाहे वो डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव हो या उनके पिता लालू प्रसाद यादव हो, वो तमाम लोग चुप हैं और चुपचाप होकर उनके इस बयान को सुन रहे हैं। बिहार के लोगों का अपमान हो रहा है और वो सहन कर पा रहे हैं। जाहिर तौर पर ये वजह इसकी स्पष्ट है। अपनी राजनीति के लिए, राजनीतिक मकसद को पूरा करने के लिए क्या उन्हें बिहारियों का अपमान भी वो बर्दाश्त कर लेंगे, ये कहीं ना कहीं बड़ा सवाल है जो लगातार पूछा जा रहा है। हालांकि जब इस पूरे मामले को लेकर सुक्खू के इस बयान को लेकर विवाद बढ़ा तो एएनआई से बातचीत करते हुए उन्होंने इस पूरी बात का, इस पूरे बयान का खंडन किया। मुख्यमंत्री सुक्खू ने यह कहा कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। ये भी उन्होंने सिरे से खारिज करते हुए कहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है, वो हमारे भाई जैसे हैं। और इतना ही नहीं, सीएम ने तो यहां तक कहा कि बिहार के लोग भी इस आपदा में फंसे हुए हैं, हम उन्हें हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू करा रहे हैं। बिहार के करीब 200 लोग अभी भी फंसे हुए हैं। ये भी उन्होंने कहा कि वो दरअसल एक मजदूर हैं और वो मेहनत करते हैं, उनकी क्या गलती है? ये गलती हमारे यहाँ के स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स की है, वो गलत नक्शा बनाते हैं। अब इस तरह का स्पष्टीकरण जो है वो दरअसल sukhwinder singh sukhu की ओर से दिया गया है। तो कुल मिलाकर प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी वो इस पूरे मामले को लेकर बातचीत करेंगे, ये भी उनकी तरफ से कहा गया है। लेकिन फिलहाल जो ये बड़ा बयान है, यानी सीधे तौर पर बिहार के लोगों को जिम्मेदार ठहराना, बिहार के जो प्रवासी मजदूर जो अपनी रोजी रोटी के लिए Himachal प्रदेश जाते हैं और वहां पर Congress पार्टी की चूंकि सरकार है मौजूदा वक्त में, एक तरफ बिहार है जहां पर Congress पार्टी की गठबंधन में वहां पर सरकार है, तो ऐसे में बिहार के लोगों का अपमान क्या nitish kumar और लालू प्रसाद यादव बर्दाश्त करेंगे? ये बड़ा सवाल है, क्योंकि अभी तक इस पूरे मामले पर कोई बयान सामने नहीं आया है। जाहिर तौर पर एक वो दौर था जब बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों के साथ महाराष्ट्र और कर्नाटक जैसे राज्यों में भेदभाव होते थे, तब आरोप शिवसेना और वहां की क्षेत्रीय पार्टियों पर लगते थे। और आपको ये बताते हैं कि तब Congress समेत तमाम जो पार्टियां थी, चाहे फिर वो BJP हो, वो इस बात का विरोध करती थी कि आखिर इस तरीके से प्रवासी मजदूरों का अपमान क्यों हो रहा है। लेकिन दौर बदल गया, अब Congress शासित राज्य नेता ही नहीं बल्कि मुख्यमंत्री तक अपनी खामियों के लिए बिहार के लोगों को दोषी ठहराने से नहीं हिचक रहे हैं। जी हां, sukhwinder singh sukhu का ये बयान कम से कम यही दिखा रहा है कि अपनी जिम्मेदारी तय करने के बजाय, अपनी गलती मानने के बजाय, तैयारियां करने के बजाय एक प्राकृतिक आपदा आई है और उसके लिए बिहार के आर्किटेक्ट्स को जिम्मेदार ठहराना, बिहार के प्रवासी मजदूरों को जिम्मेदार ठहराना कितना सही है। जाहिर तौर पर इस बयान के बाद अब बिहार के लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा गुस्से में हैं, नाराज हैं, क्योंकि एक तरफ I N D I A गठबंधन में भी ये तमाम पार्टियां एक साथ हैं और बिहार में तो इनका गठबंधन है ही। लेकिन सवाल तो ये है कि आखिर बिहारियों का अपमान, जिन तमाम बिहार के लोगों की बात nitish kumar और लालू प्रसाद यादव बार-बार करते हैं, लेकिन क्या उनका ये अपमान अब वो बर्दाश्त कर लेंगे? और क्या इसलिए बर्दाश्त कर लेंगे क्योंकि उन्हें राजनीति अपनी करनी है, क्योंकि उन्हें अपनी राजनीतिक रोटियां 2024 में सेकनी है? तो ऐसे में अब कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को लेकर ना सिर्फ Himachal प्रदेश के मुख्यमंत्री बल्कि इसके अलावा पूरी Congress पार्टी सवालों के घेरे में है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।